Hello my dear CLAT aspirants, अब CLAT का एग्जाम जैसे जैसे पास आ रहा है, you must be feeling very anxious, you must be feeling कि सर अब ये ख़त्म क्यों नहीं हो रहा है, सर ये आज एग्ज़ाम हो जाए और ख़त्म हो, राइट। अगर आपको भी ऐसी फीलिंग आ रही है तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। बहुत सारे स्टूडेंट्स अब एंग्जाइटी फील कर रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स डिप्रेस्ड हैं, स्ट्रेस्ड हैं कि सर कैसे एग्जाम होगा या नहीं होगा। They are very apprehensive whether I will be able to clear CLAT this time और नॉट. तो आपके लिए कुछ मैं टिप्स लेके आया हूं to manage your stress and to stay motivated during next 15-20 days of your preparation. तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि हमारा मोटिवेशन कैसे बना रहे। अब मोटिवेशन देखिए, वैसे तो बहुत सारे वीडियोस आप ऑनलाइन देखेंगे, बहुत सारी बातें सुनेंगे, but motivation is something which comes from within. जब तक वो अंदर से नहीं जागेगा तब तक वो लंबा नहीं चलेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, you have to prepare a list of things you have to do. Now ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सोच के बनाई जाने वाली चीज़ है। मैंने आपको लास्ट वीडियो में टाइम टेबल दिया था, उसके अकॉर्डिंग आप लिस्ट बनाइए और 25 डेज के 25 चैलेंजेस भी आपको लॉ प्रेप रोज दे रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग एक लिस्ट बनाइए कि मैं सिर्फ और सिर्फ इतना ही नेक्स्ट 20 डेज में या 15 डेज में करने वाला हूं। तो जब आप वो लिस्ट बनाएंगे और उस लिस्ट को ब्रेक डाउन कीजिए डेली टास्क में, तो जब वो आप लिस्ट बनाएंगे और उनको डेली टास्क में ब्रेक डाउन करेंगे और रोज उस लिस्ट पे टिक लगाएंगे तो your confidence will boost up. और जैसे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट अप होगा वैसे ही आपको और मोटिवेशन मिलेगा to work on the next day. Number 2 है कि आप अपना शेड्यूल सेट कीजिए and set your schedule according to the CLAT examination time. CLAT का टाइम 2 से 4 बजे तक का होता है, तो एटलीस्ट 1 o'clock से लेके 5 o'clock तक you should practice mocks, you should practice questions, ताकि आप उस टाइम पे हाइपर प्रोडक्टिव रहें। नंबर 3, आप जब भी सोने जा रहे हैं और उठने के बाद में एटलीस्ट 10 मिनट्स आपको मेडिटेशन करना है। अब ये मेडिटेशन मैं क्यों बोल रहा हूँ, और ये मेडिटेशन कोई बहुत बड़ा ऐसा साइंटिफिक आपको सीख के और मेडिटेट नहीं करना है। You just have to do some breathing exercise. 10 minute बैठ के और आप सांस लीजिए, सांस छोड़िए, ब्रीदिंग एक्सरसाइज है, and concentrate on your breath, कि आप जब सांस ले रहे हैं और सब सांस छोड़ रहे हैं तो उस पर कॉन्सेंट्रेट करना है। तीन चीजें। Fourth thing is, and this is very important, very very important, talk to your mentors, guides and teachers. Yes, this is important. क्यों? क्योंकि आप जब तक उनसे बात नहीं करेंगे, जो लोग इस फेज से निकल चुके हैं या जिनके सामने कई बच्चे हर साल इस फेज से निकलते हैं, तब तक आपको अच्छा नहीं लगेगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो आज भी लॉ प्रेप आ रहे हैं सिर्फ इसलिए कि वो टीचर से बात कर सकें, सिर्फ इसलिए कि वो टीचर्स की बात सुन के मोटिवेट हो सकें, और सिर्फ इसलिए कि सर या मैम आपसे बात करके अच्छा लगता है और स्ट्रेस खत्म हो जाता है। कोई दिक्कत नहीं है, आप ग्रुप्स में आओ, बात करो, दिन के आधा घंटा ग्रुप्स में बैठ के फ्रेंड से बात करो, टीचर्स से बात करो, आप फैकल्टी मेंबर से, मेंटोर से बात करो और बात दिल खोल के करो। This will help you. Family से बात करो, पेरेंट्स से बात करो, दिल खोल के बात करो। This will help you to relieve your stress. And fifth thing जो मैं अपने हर एग्जाम के वक्त करता हूँ, जब भी मैं एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा हूँ या जब भी मैं कोई इंटेंस काम कर रहा हूँ जिसमें माइंड का एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा चाहिए, तो I generally eat a dark chocolate before starting that activity. कोई एग्जाम देने गया हूँ तो मैं डार्क चॉकलेट खा के जाऊँगा। तो ये पांच चीज़ें आपको करनी है, जिसमें fourth one is very important. और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप स्ट्रेस रिलीव करने के लिए किससे बात करना चाहेंगे, जिससे किससे बात करके आपका स्ट्रेस बिल्कुल रिलीव हो जाता है, तो उससे बात कीजिए, कमेंट सेक्शन में बताइए और खुश रहिए। All the best for your CLAT examination.